रोस्कुबर में आप सबी का स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ तहसीन फात्मा बिलेटी की शुरुआत कर लेते हैं फरीदाब बासे परदाबाद के ग्यान दीप स्कूल में पूर्व प्रधान मंतरी भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजबाई को भावभी ने शुरुद अपीतु विश्व के नेता थे भलकी उन्हें हर वुबर्ग हर दल का इसनेह प्राप था अटल जी के जाने से एक कवी राजनेता की जो कमी हुई है वो हमेशा खलेगी तो पूर्व प्रधान मंती अटल विहारी वाजबाई भले ही अब हमारे बीच ना हो पर आज हर देश वास्यों के दिल में है जिनको कभी भूला नहीं जा सकता अटल जी का सोला अगस को दुनिया को छोड़ गए पर वो अमर है और अमर रहेंगे जिनोंने भारत देश के लिए बहुत कुछ किया कारगिल किन लडाई से लेकर उनका लंबा सफर रहा अटल जी हर किसी के दिल में है आज देश ने भारत रतन को खोया साथ दिन का सोग परकट करने के लिए कहा है लेकिन जिस सक्षित के हम बात कर रहे हैं अटल वियारी वाच भई तो साथ दिन में भुलाए नहीं जा सकते उनके प्रेड़ना है उनका आदर्मान सम्मान उनके शिक्षा है तो हमेशे बच्चों को याद रहेगे हमें याद रहेगे कि आदर्म प्यारे जी हमारे देश के पुराने प्रदानमंत्री थे पर उनकी आज 16 अगस्त को उनकी विए Grüиса के विए कि रहेगें पेंशिन बाहली संगर संगर समीती के बैनर तले फरिदा बात में सभी मुके संगतनो हसला सरव करमचारी संग एच जी सी टी समेत सभी सरकारी विभागो, क्रैजुरी, स्वास्त, हुड़ा, उच्चिशिक्षा, आदी के कर्मचारियों ने कैबनेट मंतरी विपिल कोईल को 2006 के बाद लगे कर्मचारियों की पुरारी पेंशन लागू कराने के लिए ग्यापन सौपा और पुरारी पेंशन की आवाज मौजुन सत में उठाने का दबाव डाला। कि ये कर्मचारियों के साथ धोका है जिसके कारण सरकार की वर्षो सेवा करने वाले कर्मचारियों का बुड़ापा आर्तिक आसुरक्षा से घिर गया है। अगर सरकार वाकई में कर्मचारियों का हित चाती है तो पुरानी पेंशन लागू करने के लिए विध्याक लेकर आगे बढ़ेंगे गुरुग्राम से सुहाना धुनेला गाउं की बी पी एल परिवार की जमीन कबजाने का मामला दरसल सामने आया है जहां सेंट्रल पार्क नामक कमपनी ने गाउं की नदी और रास्ते पर अपना कबजा कर पार्क बना लिया है जहां आज पूरे गाउं वालों ने जम कर हंगावा किया और सरकार और प्रिशासन से गुहार लगाई की आने जाने वाले रास्ते को छोड़वाया जाए और कमपनी के उपसक्त कारवाय की जाए सेक्लो की संक्या में गाउं की सभी महिलाएं और नमबदाज सची पहुचे और कमपनी के रास्ते को छोड़ने के लिए कहा और साती चरताम ने भी दी जादाम में काफी जिन से बिशी हुई है और इसमें जो है यह जो वृट ज्याद परिशान गर रहे हैं और पर अमारे पास हमारी अपनी मल्कियत है जिस चे हम रास्ता मांग रहे हैं हम सिर्फ अपनी दहार को मांग रहे हैं पर किसी कम्पणी से कोई दवाव नहीं दॉलें कि यह एक बीपियल करीब 15 पहले हैं तो इसमें करीब आठासी प्रोट है यह पहले हमारे यह घाउं में रिवेन्यू रास्ते नहीं तो अधिकारियों ने एक बीपियल करने काटते टाइम एक असवासन मोखिक तोर पे दिया क तो उसमें यह लोग तियार हो गए और यह पलोट कट गए और इन लोगों ने अपनी जमा पुंजी सारी हैं मकानों में लगा दी उसके बाद सोना का मास्टर प्लान आ गया दोजार शे साथ में करीब करीब पांस में 2012 में 2012 में मास्टर प्लान आ गया तो बिल्डरों ने चारो तरफ जमीन करजनी शुरू कर दी और बिल्डरों को अब लगने लगा है कि अपने प्लाटों की लोकेशन इस कलोनी की वज़े से दब रही है तो इनों ने इन लोगों के उपर अत्याचार करने शुरू कर दिया कभ करीब एक अपता पहले हमारी एक बच्ची गाओं की खेलते खेलते इनके भरे हुए गड़े में जो नदी जो पानी था जो रुप गया था भर गया था तो उसमें डूब गया उसकी मृत्य हो गई एक बच्चे की हाला तभी ना जूग है वो होस्पिटल में एडबिट है उदसे साथ जिले के गाओं गऔरी लाल के एक यूवक ने पुलीस को शिकायत दी कि कुछ यूवक उसे कई दिनों से ब्लैक मिल कर पैसे एटने का काम कर रहे हैं Deck प्रबत यूवक ने गोरी वाला पुलीस को ब्लैक मिलिंग करने वाले गिरों के खिल में ग्रह के खलाफ ए उसको बाद में रिकॉर्डिंग के आधार पर जूटे केस में फसाने के लिए ब्लैक मेल किया है और उससे 50,000 रुपए देने की पेशकश की और उससे 2-3 बार 10-10,000 रुपए ले लिए है जिसके बाद उससे हर दिन बलादकार के केस में फसाने के लिए बोला गया अब आबर प्रतारित किया गया और गौरी वाला चौकी प्रभारी सुरेश कुमान ने बताया है कि शिकायत के आधार पर रजेंदर गैंक के कुल चाल लोगों को पकड़ा गया है और उनके खिलाफ मामला भी दर्श कर लिया गया है साथी मामले की जाच अभी भी जारी है आज सुक्विंदर पाल उर्फ मंगी सनौफ राकेस कुमार वासी बोरिवाला ने चोकी में आकर एक लेकी तरकास पेस की कि राजिंदर उुर्फ safeguard वै उसके चार पांच अमसातियों ने मेरेको ब्लेककार आपसार करेमेरा दीगों कर दिखा गया कर दिए लक आणरतियों कि और हमने पुर्व सरपंच मदन कुमार ने पुलीस को शिकायत दे कर पुलीस के से वसींद्र पर गंभीर आरूप लगाया है दोरसल पुर्व सरपंच मदन ने आरूप लगाया है कि उन्हें गुप्त सूचना मिले थी कि एक व्यक्ती ने बस्टेंड के पास तित सुचना पर कई दिनों तक खड़ी रही बाइक की सूचना पुलीस विभाग में तैनात स. बसिंद्र को दी थी ताकि पुलीस इसकी और पुलीस को इस बारे में कोई सूचना नहीं दी करीबन तीन चार महिने से इस बाइक को प्रियोग कर रहा है और इसलिए एस ए बसिंद्र के खिलाफ चोरी और डकैती में प्रियोग की गई बाइक रखने बाइक की नंबर को नस्ट करके सबूत मिटाने फर्जी नंबर प्लेट लगाने प्लीस विभाग की छवी को खराब करने के आरोप में केस दर्शकर कारवाई की जाए जो के चोरी का है और जो के ट्वाना में कोई टकैती वी थी उसमें भी यूज़ हुआ हुआ है जो के आरोप लगाए है यह किनाना के पूर उफसर पंच है मधन सिंग और पुनर यह आरोप लगाए है भी जो बिसेंदर सिंग है इसके पास जो मोटर साइकल है ये चोरी सुदा है और ये टकैती में भी हुज़ हुआ है यह मौन लाई जी मतले मेरा ओट अब स्टेंड बेर सामने मतले इक मोटसाइकल गड़ू ने झोरी का किस तरिया है मोटसाइल मुने बजिंदर सी आइडिया को कया ओड़ू जिंदर यू मोटसाइल चौरी का है ताइडिया लेजो इटिन बेरिया है तो ने किया वही थाणा में तो नहीं जुरूत नहीं है मतलब आप यूज कर लेंगे मनना क्ये करना है फिर ठीक है विला तरह थाणा में कहने की तो जुरूत नहीं है किसे प्रकार की कोई बाद इसके साथ इस बुलिटिन में इतना ही आप देखते रहे है रास्ट कबर नवसकार